नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी निउस में आपका स्वागत है खबरों के उर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर परग्या बढ़ी बिएससी यानी की बिहार कर्मचारीचन आयोग के द्वारा लिख्यों पर रुख्यों बढ़ादी गई है बतादी के 22 विभागों में 1109 में 1101 सीटों की संख्या को बढ़ाते वे 12190 कर दिया गया है बतादी इस में बी एससी के सचीव सुनल कुमार के दौरा बताया गया कि रिक्त सीटों की संख्या वेफसाइट बी एससी.bihar.gov.in पर अप्लोड कर दी गई है ऐसे में जो अभियर्थी इसके लिए आवीदन करने के एक्चुक हैं वह बी एससी की आधिकारिक वेफसाइट पर जाकर 11 न में नए सब्दाह ग्री कॉंप्लेक्स का इस दन से निर्मान कारे होगा शुरू बिहार के राजधानी पतना के बांस घाट में नए सब्दाह ग्री कॉंप्लेक्स का निर्मान कारे नवंबर महीने से शुरू होने वाला है ऐसे में इसको लेकर बीते दिन एक बार फिर से ट निर्मान काड़े शिरू कर दिया जाएगा वहीं निविदा की सर्तों के अनुसार निर्मान काड़े करने वाली एजंसी अगले 11 महीने तक इसकाम को पूरा कर लेगी आपके जानकाड़ी के लिए बता दे किस पर आने वाला खर्च नवासी दसमलो चार्शन करोर रुपे होगा जिससे दो विद्युत सब्दागरी और लकड़ी पर शर्ब जलाने के लिए चार चबुत्रों का नणमान किया जाएगा इसके लावा पार्किंग और हरत पट्टी भी बनेगी IPS अधिकारी सिवधी प्लांडे ने विमान सिवाओं की कूवेवस्था पर उठाया सवाल सहरसा में DIG के पद पर तैनात IPS अधिकारी सिर्धी प्लांडे के द्वरा एक बार फिर से विमान सिवाओं की कुवेवस्था पर सवाल उठाते वे अपनी बतनी और अपनी बेटी को लेकर अपना दर्द साजा करते वे सोशल मीडिया पर लिखा गया है कि स्पाइस जट की फ्लाइट SG 115 मुंबई से सुबह सारे 6 बजे उरान भरने को प्रस्तावित होती है और इसी फ्लाइट से मेरी बेटी आडाह और पतनी गौरी भी मुंबई से दर्भंगा आने वाले होते हैं सुबह 6 बजे की फ्लाइट के लिए आपको कम से कम 3 बजे रातरी को उठकर 4 बजे तक उरान तल पहुँचना होता है ताकि आप समय पर फ्लाइट बोर्ड कर सके हाला कि अभी 8 बज चुके हैं और सब यातरियों को पंक्ती में पिछले 2 घंट से अधिक खड़े रखने के बाद भी कोई सूशना नहीं है कि फ्लाइट कब प्रस्थान करेगी करेगी या नहीं ऐसा नुभग कोई प्रथम बार नहीं हो रहा मैंने अकसर बिहार को आने वाली स्पाइस जिट फ्लाइट में यरभव किया है आप खुद सोचे मुंबई से दरभंगा आने वालों में अतिदिक वैसे यात्री हैं जो कि मजदूर वर्ग या तो मुंबई के बड़े अस्पताल से राज करवा की वापस आ रहे होते हैं या फिर विद्यार्थी वर्ग से तालुक रखते हैं ऐसे में बिना किसी सूशना के उनके साथ यू जानवड़ जैसा सलूख क्या ये अप 22 जट के प्रवंधन से इसके खिलाफ उजद लराई लड़ूगा नियोजद सक्षकों को राज्य कर्मी का दरजा देने का मामला पहुंचा सुप्रीम कोट बीते कई समय से राज्य के नियोजद सक्षकों के द्वारा राज्य कर्मी का दरजा की मांग की जा रही है ऐसे में अब यह मामला सुप्रीम कोट पहुँच चुका है पतादी की बिहार सरकार के सक्षा विवाग के अपर मुख्य सचीव के के पाठक इसके खिलाफ देज की सबसे बड़ी अदालत सुप्रीम कोट के तरफ रुख किये हैं दरजल टी एटी सिक्षक संग की ओर से नियोजिस सक् मन में टी एटी सिक्षक संकी प्रदेश अध्यक्ष अमिद विक्रम का कहना है कि उन्हें सरकार की मनसा समझ नहीं आ रही आज है अनंत चतुरदसी बाबागडी बस्थान से शधालू का लगा ताता आज यानि के 28 सितंबर को अनंत चतुरदसी है बता दे के अनंत चतुरदसी का पर्व भादरपत सुक्ल चतुरदसी को मनाया जाता है मालमों कि आज के दिन विशेश रूप से भगवान विश्न के अनंत रूप की पूझा की जाती है आज के दिन भक्त पूरे दिन का उपोवास रखते हैं और पूझा के दौरान पवतरधागा बांते हैं मालुमों कि भगवान गनेश का भी विसर्जन आजी के दिन किया जाता है बता दे कि आज अनंत चितुर्दसी के मौके पर बिहार का देवगर कहे जाने वाले मुझपरपुर के बाबा गरीब स्थान मंदर में विशेश पूजा अर्चना का आयोजन किया गया ऐसे में इस दौरान यहां श्रधालू की भारी भीर देखने को मिली मानुमों कि आज के दिन सभी मंदिरों में श्रधालू की भारी भीर देखी जाती है श्रधालू मंदिर परिसर में विविन तरह के अनस्थान भी पूर्ण करवाते हैं पवन सिंग के तलाक मामले पर कोट में हुई सुनवाई विदिदिन भोजपुरी के पावर स्टार के नाम से जाने जाने वाले पवन सिंग और उनकी पत्नी जोती सिंग अपने तलाक के मामले को लेकर आरा के फैमली कोट पहुची थी इस दुरान पवन सिंग और जोती सिंग दोनों के द्वारा कोड के सामने अपनी अपनी बाते रखी गए जिसमें पवन सिंग के ऊर से कोड के सामने प्रस्ताव रखती वे जमी होने वाले विधान सभा चुनाओं को लेकर तैयारियां शुरू कर दी गई है इसी कड़ी में अब चुनाव आयोग की ओर से बिहार कैडर के 20 आइस अफसरों को बड़ी जिम्यदारी देते वे उन्हें प्रेक्षक बना दिया गया है बता दे कि जन 20 आइस अफसर को प्र सनक्षन विभाग के निदेशक दीपक आनंद लगुजल संसाधन विभाग के विसेश सचीव डॉक्टर आसीमा जैन गर्ना उद्योग विभाग के इखायोगत गिरिवर दयाल सिंग पशिम चंपारण के बंदोबस पतादिकारी सुरेश चौधरी कला संस्कृती एवं टक्निकी उद्छ विभाग के निदेशक संजीव कुमार नगर विकास एवं आवास विभाग के अपर सचीव सुनिल कुमार यादव सवयोग समीतियां के निवंदक राजेश मीना पसुपारण के निदेशक नवदीव सुकला पंचायिती राज के निदेशक अनंद सर्मा, नियोजन इवं प्रसक्ष निदेशक, स्यान बिहारी, मीना, खान निदेशक, मुहम्मद, नैयर, इकबास, समाज कल्यान के निदेशक, प्रशान कुमार, सीएच और सक्षा विभा के स्विंत सचीव सजन आर के नाम शामल है कहीं सोनु सूद तो कहीं बिजली कर्मी बन हो रहा साइबर ठगी, इन दिनों साइबर अप्रा सिजरे मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है, ऐसे में पर नकेल कसने के लिए साइबर पुलिस के द्वारा कोशिश की जा रही, मालुम हो कि अब सोनु सूद और ट्वीटर पर टैग किया था, जिसके बाद उन्हें सोनु सूद के नाम से फोन और वाट्साइब कॉल आया, और उन्हें कहा गया कि आपको इसके लिए 21,600 और कूपन के लिए 3600 रुपए जमा करने होंगे, प्रताकी ओर से पैसे जमा करने के बाद ठगों ने फोन उठाना बंद कर दिया, वहीं दूसरा मामरदानापुर के काली मैदान रोड निवासी अमरंद्र नामक व्यक्ती से जुरा है, जिससे बिजली काटने का भय दिखा कर, उनके खाते से 1,69,888 रुपए की निकासी कर लिगए, कॉंग्रिस ने उठाया पितरी पक्ष मेला को राष्ट दकारनी समीती के सचीव कॉंग्रस पार्टी के वरिष्टनिता, गाजो लाल पाठक, कॉंग्रस उपाध्यक्ष बाबुलार प्रिशास सिंग, दामोदर गोस्वामी, नरायन प्रपन दीपूलाल भाया, राम प्रमोत सिंग, प्रदुमन दूबे, अभिशेक प्राप्त नहीं होना, बेहत द्रभाग्य परण बात है, गया का पित्रिपक्ष मेला और सोनपूर का पसु मेला, दोनों राष्ट्रिय मेला की सभी अहरता को रखता है, सिमे बिना देरी किये, राष्ट्रपती, प्रिधान मंत्री और केंद्री, परिटन मंत्री को पित्रि निधन हो गया मालम हो कि इन्हें भारत में हरित क्रांती के जनक के तौर पर जाना जाता है बता दी कि मेरे जानकारी के नसार उनका निधन लंबे उम्र में आनी वाले दिक्कतों की वजह से हुआ है इन्होंने वर्स 1972 से लेकर 1989 तक इंडरेन कांसल ओफ एग्रिकल्चरल रिसर के अध्यक्ष के तौर पर काम किया भासरकार की ओर से इन्हें उनके क्रिसे चेत्र में उलेकने योगदान के लिए पद्म भूसन से भी नवाजा गया है इनके निधन पर पीयम मोदी के द्वरा शोक व्यक्त करते वे लिखा गया है कि डॉक्टर MS स्वामी नाथन जी के निधन से गहरा दुख हुआ हमारे देश के इतिहास के एक बहुत ही महतपुन समय में क्रिसी में उनके अभूत पूर्व कारे ने लाखों लोगों के जीवन को बदल दिया और हमारे देश के लिए खादिय सुरक्षा सुनशित की उनका जीवन और का आई दिन हमें सराब तसकर इस जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं हालाग इन पर नकेल कसने के लिए उतपाद विवाग के ओर से जीत और कोशिश की जा रही लेकिन असके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास जादा कमी देखने को नहीं मिल रही उल्टा 111 काटन अलग-अलग तरह के ब्रांड के सराब जब्ट किये गए हैं जिसकी कीम अपलग-बग 50 लाख रुपे आंकी जा रही है वह इसके लावा एक तसकर के भी गिरफतारी की गई है जिसके पैचान राकेश कुमार के रूप में की गई है फिलाल टीम के दोरा इस मामले क मनोज ज्जह के पढ़े कवीता को लेकर प्रिशान क सोर का अर्जेडी पर हमला अर्जेडी नेता और राजी सभा शांसत मनोज ज्जह के हाली में महीला आरक्षण बिल पर बोलते है उन्होने कैसी कवीता सुना दी जिस पर बवाल हो गया इस पर जमसुराज के सुत्रदार प्रिशान्त कुसोर ने कहा कि ये कैसे संभव है कि उनका मंतरी बयान दे रहा है और तेश्वी यादव को पता नहीं है आपको लगता है कि आरजेडी में कोई मंतरी बार बार बयान दे देगा और पता नहीं चलेगा सुधाकर सिंग ने बयान दिया तो कितने दिन मंतराले में रहें वो जगदानन सिंग के लड़के हैं इसके बावजूत उनको पत छोड़ना पड़ा ये दलगत मामला है ये दल वाले ही उनसे कहलवाते हैं और जहां तक उस विशय को कहना चाहिए कि नहीं तो कोई भी आदनी बता सकता है कि भाई आप उरू जुरूल अरणगल बाद पार्टी के कहने पर पार्टी के नेताओं के कहने पर कहें ये सब पार्टी वाले कराते हैं कि आप बयान दीजे कि समाज में विद्वेश बढ़े आपस में मार पीठ हो आपस में जगरा लड़ाई हो वाद विवाद हो पत्रकार में उसी में पढ़ जाए मूल विशय जो है पढ़ाई का विकास का रोजगार का वोच चला जाए हास के मंतरी नितीश कुमार से मिलने के लिए एक अने मार्क पहुंचे ऐसे में अब इन दोनों निताओं के मिलाकात से बिहार के सियासी गल्यारों में चर्चा तेज हो गई है बता दे कि इनके बीच यह मिलाकात लगभग आधे घंटे तक चली मीडिया में चल रही खबरों के चारी है कि उनके बीच इन मामलों को लेकर भी बातचीत हुए हाला कि आधिकारिक तौर पर कोई बयान सामने नहीं आया है एंडिये के सीट बटवारी को लेकर अमसा से मिले उपेंदर कुश्वाहा बीते दिन रालोजद के राश्ट्री अध्यक्ष उपेंदर कुश्वाहा और बीजपी के वरिष्टनी था वकेंदरे ग्रे मंत्रे अमसा के बीच नई दिल्ली इसित नौर्थ ब्लॉक में मुलाक चली इस दौरान वहां रालोजद के राश्ट्री प्रिधान महासची माधव आनन्द भी मौजूद रहे मालमों किसे पहले भी उपेंदर कुश्वाहा ने अमसा से मुलाकात की थी इन सब के बीच बीजेपी के वर्ष चनीता पुर्व मंत्री नंकिशोर यादब के दोरा किया गया है कि विपक्षी गरबंधन का बिखरा होता है साथ वर्षो बाद भारत पहुंची पाकस्तान क्रिकेट टीम मालम हो कि पाकस्तान विश्व कप में नीदल लैंड्स के विरुद अपना अभियांच शुरू करने से पहले 29 सितंबर को न्यूजिलैंड और 3 ओक्टोबर को ऑस्ट्रीलिया के विरुद अभ्यास मैच खेलेगी आपके जामकारी क्लिबता दी के पाकस्तान के खिलारियों को भारत आने से 48 घंटे पहले भारतीय वीजा मिला दरसल भारत और पाकस्तान के बीच तनावपुन रिस्तों के चलते दोनों टीम केवल एशिया कप और ICC टूर्नामेंट में ही एक दूसरे के विरुद खेलते हैं बीदर दिन हमारे दुरा पूछे का सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने रपना चाहब हमें हमारी कॉमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर दिया है जिन्होंने हमारे दुरा पूछे का सवाल का जवाब दिया है अगर आप यूटूब से देखना चानल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेस्बुक से देखना तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद